लालू प्रसाद यादव और Nitish Kumar जब भी एक साथ नजर आते हैं तो बातचीत करते हुए भी नजर आते हैं, फिर वो साथ में सरकार चलाएं या फिर विपक्ष में खड़े रहें। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अक्सर देखा जाता है कि लालू प्रसाद यादव और Nitish Kumar अगर मुलाकात करते हैं तो हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, बातचीत करते हैं। फिर वो दोनों साथ में bihar में सरकार चला रहे हों या फिर एक दूसरे के अगेंस्ट हो, लेकिन इस बार कुछ ऐसा नहीं होता हुआ नजर आया। दरअसल Nitish Kumar ने कुछ समय पहले जब रैली कर रहे थे, जनसभा को संबोधित कर रहे थे, तो उन्होंने लालू प्रसाद यादव के परिवार को लेकर एक बेहद ही विवादित बयान दिया था। उन्होंने लालू प्रसाद यादव के बच्चे पैदा करने को लेकर विवादित बयान दिया था। अब उसके बाद जो है लालू प्रसाद यादव और Nitish Kumar के रिश्ते जो हैं वो अलग दिख रहे हैं। दरअसल bihar में तीसरे चरण के लोकसभा चुनाव के लिए पांच सीटों पर मंगलवार को चल रही वोटिंग के बीच patna में bihar विधान परिषद के ग्यारह नए सदस्यों ने शपथ ली थी। Nitish Kumar शामिल हुए, पूर्व सीएम राबड़ी देवी भी शामिल हुई। इस दौरान जब lalu yadav, राबड़ी देवी और Nitish Kumar की मुलाकात हुई, बात पर थी, लेकिन समारोह में दोनों पक्ष औपचारिक दुआ सलाम कर सिमट गए। कुछ महीने पहले तक गलबगिया कर रहे नेताओं को हाय हेलो की बात आगे नहीं बढ़ती। नए सदस्यों जो कुर्सी में लगे थे, Nitish Kumar राबड़ी देवी के बीच में अब्दुल बारी सिद्दीकी को बैठा दिया गया। नीतीश राबड़ी और सिद्दीकी के अलावा मंगल पांडे, संतोष कुमार सुमन, अनामिका सिंह, उर्मिला ठाकुर, खालिद अनवर, शशि यादव, लालमोहन गुप्ता और फैजल अली ने शपथ ली। तेजस्वी को कुछ महीने पहले तक अपना सब कुछ बता रहे नीतीश ने चुनावी रैली में लालू राबड़ी के नौ बच्चों को लेकर एक बयान दिया था कि कोई इतना बच्चा पैदा करता है क्या, खुद हटे तो बीवी को बना दिए, फिर बच्चा को आगे बढ़ा रहे। नीतीश पर लंबी चुप्पी के बाद दो दिन पहले कहा था कि वो नीतीश को कभी माफ नहीं करेंगे। नीतीश घर आ जाएंगे तो धन्यवाद कह देंगे। जब वो बीमार आए थे तो नीतीश अचानक चले आते थे, उनको जाकर गले लग जाते थे। राजद अध्यक्ष बार बार फिसलती नीतीश की जुबान को लेकर कहा कि उनको लगता है कि मुख्यमंत्री को कोई बीमारी हो गई है। खास बात यह है कि लालू और राबड़ी के छोटे लाल यानी Tejashwi Yadav bihar में एनडीए की सबसे बड़ी चुनावी चेहरे नीतीश पर हमलावर नहीं है। तेजस्वी नरम है और कह रहे हैं नीतीश खुद नहीं बोल रहे हैं, बुलवाया जा रहा है। ऐसे करने वालों का नाम वो किताब लिखेंगे तो बताएंगे। तेजस्वी के लिए चौबीस लोकसभा चुनाव से ज्यादा महत्वपूर्ण पच्चीस bihar विधानसभा चुनाव है, जिसमें एक बार फिर Nitish Kumar के पद के लिए मैदान में उतरेंगे और नीतीश को लेकर तेजस्वी की नरमी को एक राजनीति रणनीति मानी जा रही है, ताकि लोकसभा के बाद जदयू वापस आती है तो चाचा भतीजे के बीच कोई निजी रंजिश ना हो। नीतीश की वापसी में आरजेडी के चल रहे इंतजार का संकेत है कि Tejashwi Yadav भाजपा के चुनावी नारे में मोदी की गारंटी पर हमला करते हुए पीएम मोदी से ही पूछ रहे हैं सवाल।
कि क्या उनके चाचा की गारंटी लेंगे कि वो फिर से नहीं पलटेंगे। तो देख सकते हैं Tejashwi Yadav तो चाचा को लेकर नर्म है, लेकिन lalu yadav ने साफ-साफ कह दिया है कि जिस तरीके से Nitish Kumar ने उनके परिवार को लेकर बयान दिया है, जो विवादित बोल बोले हैं, उसके लिए वो उन्हें जिंदगी भर माफ नहीं करेंगे। घर आएंगे, उनका स्वागत करेंगे, गले मिल लेंगे, लेकिन Nitish Kumar ने जो उनके परिवार और उनके बच्चे और उनकी पत्नी को लेकर जो बातें कही हैं उसे वो भूलेंगे नहीं, क्योंकि Nitish Kumar ने जो बातें कही हैं वो बेहद ही गलत है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही।